तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल gott technical. दोस्तों सिखाना मेरा काम, सीखना आपका। आज का जो टॉपिक है वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और आप सब लोगों के लिए समझने के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। थोड़ी सी लंबी हो सकती है लेकिन आपको समझना पड़ेगा आज इस वीडियो को, क्योंकि आप एक यूट्यूब क्रिएटर हो और जो लोग नए क्रिएट कर रखे हैं यूट्यूब को, उन लोगों के लिए तो बेहद ज़रूरी है इन चीज़ों को समझने के लिए कि अपने सब्सक्राइबर्स को किस तरह से गेन करा जाए और अपनी वीडियोज़ पर जो व्यूज़ आते हैं वो किस तरह से व्यूज़ को इंक्रीज़ करा जाए। जब आपकी व्यूज़ इंक्रीज़ होंगे तो ऑलमोस्ट आपके सब्सक्राइबर टच होते हैं व्यूज़ के अकॉर्डिंग। तो बहुत से लोग तो यही मानते हैं कि भाई सब्सक्राइबर जो होते हैं वो कहीं से फेक भी ले सकते हैं हम लोग, या फिर गूगल एडवर्ड्स के ज़रिए भी ले सकते हैं, या फिर हम किसी और तरह से भी उसको पा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आपके व्यूज़ भी अच्छे हों तो आपके सब्सक्राइबर भी गेन होते हैं। ये भी प्रूफ मैं आपको बता सकता हूँ हंड्रेड टेन परसेंट प्रूफ के साथ। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊँगा कि आज की जो भी वीडियोज़ के टॉपिक पर मैं बात करने वाला हूँ वो टोटली मैंने लिख लिया है कि आपको क्या क्या चीज़ें मुझे बतानी है। वो सबसे पहले आपके लिए यही इंपॉर्टेंट होता है कि भाई सब्सक्राइबर्स कैसे गेन करें, क्योंकि जो लोग यूट्यूब क्रिएट करते हैं नए नए, उनके लिए एक हज़ार सब्सक्राइबर बहुत बड़ी बात होती है, एक हज़ार सब्सक्राइबर करना और साथ ही साथ उनको चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम पूरा करना। तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने वाली बात है कि आपने चार हज़ार घंटे का जो वॉच टाइम है वो कितनी जल्दी पूरा कर रखा है, और अगर वो पूरा हो चुका है तो बात आ जाती है फिर सब्सक्राइबर्स पर। तो सब्सक्राइब कैसे गेन हो, ये आज वीडियो का टॉपिक है। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, विजिट कर रहे हैं, उन लोगों से मेरी दरख्वास्त है दोस्तों आज की इस वीडियो को पूरी देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दें। तो चलो दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो यहाँ पे सबसे पहले है, अगर आप वीडियोस बनाते हो किसी भी टॉपिक को लेकर, अगर आप एक न्यूज़ बनाते हो, अगर आप एक टेक कैटेगरी से हो, या आप एक ब्लॉग कैटेगरी से हो, या आप एक गेम कैटेगरी से हो, या अदर किसी भी कैटेगरी से आप अपनी वीडियोस बनाते हो, तो सबसे पहले तो आपको ज़रूरी है कि वीडियोस आप कंटिन्यूज़ बनाओ। कंटिन्यूज़ बनाने का मतलब है कि आपने पर डे एक वीडियो डालनी है। अगर दो डल रही हैं तो और अच्छी बात है, तीन डल रही है और अच्छी बात है, लेकिन कम से कम एक वीडियो तो आपको पर डे देनी है। अब आप पर डे एक वीडियो देंगे तो उन वीडियोस के अंदर ही आपको कुछ ऐसा करना है, कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो मैं आपको बताऊंगा, कुछ ऐसे मेथड्स हैं जो आपको अप्लाई करने पड़ेंगे उस वीडियोस के अंदर। तो वो वीडियोस के अंदर क्या-क्या करना है, सबसे पहले तो उसका टाइटल। देखिए टाइटल आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। वो इंपॉर्टेंट आपका टाइटल आप पाँच वर्ड का भी लिख सकते हैं, दस वर्ड का भी लिख सकते हैं। आपका एक कैरेक्टर है, जैसे कि मान लो आप एक टाइटल का नाम है, आपने उस नाम दे दिया, जैसे कि मान लो कोई कंपनी है, जैसे कि जैसे कि मान लो कि रीबॉक की कंपनी है, जूते की रीबॉक की कंपनी है, अब रीबॉक आपने टाइटल में डाल दिया, लेकिन इसके अलावा आपने कुछ और डाले नहीं तो मुश्किल से 10 से 12 वर्डों में ये ख़त्म हो जाएगा। लेकिन आपको बता दूं टाइटल की जो लेंथ होती है वो 100 वर्ड्स की होती है, जिसमें से आपको 90 वर्ड्स का यूज़ करना होता है, यानी कि 90 वर्डों का आपको लिखना पड़ेगा। उसके अंदर कुछ भी आप लिखिए घुमा फिरा के उस तरह से आपको लिखना पड़ेगा जो भी आपकी कैटेगरी जाती है। फॉर एन एग्जांपल कि अगर आप टेक कैटेगरी से हैं या फिर आप गेम या फिर आप न्यूज़, चलिए न्यूज़ कैटेगरी से अगर आप हैं तो जैसे कि मान लो अभी जो एक मैटर है, जैसे कि मान लो सलमान खान की शादी होने वाली है, हालांकि होगी नहीं होगी ये तो बात की बात है, लेकिन मान लो सलमान खान की शादी होने वाली है तो आपने टाइटल में डाल दिया सलमान खान की शादी होने वाली है, तो आगे स्लैश लगा दिया, उसके बाद लिख दिया सलमान खान शादी, स्लैश लगा दो सलमान खान वेडिंग या slash Salman Khan breaking news, और उसके बाद अपना नाम भी लिख सकते हो चैनल का। तो इस तरह से आपने टाइटल को फिल कर देना है। जब आपने ये फिल कर देना है, अब उसी टाइटल को आपने कॉपी कर लेना है पूरा। कॉपी करने के बाद डिस्क्रिप्शन के टॉप में, डिस्क्रिप्शन के टॉप में दे देना है उसको, और टॉप में देने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन में अब थोड़ा सा मज़ेदार चीज़ें लिखनी है जो उस कंटेंट से रिलेटेड हो। यानी कि मान लो अगर आपने सलमान खान के ऊपर बताया है तो सलमान खान से रिलेटेड कुछ चीज़ें आपके डिस्क्रिप्शन में होनी चाहिए। अब अगर वही चीज़ें आपने उसके अंदर दे दी हैं तो ठीक है, अच्छी बात है। अब आपने क्या करना है, टैग की तरफ आ जाना है, जहाँ पे आप टैग डालते हो। अब टैग बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, ये आप सब लोगों को पता है टैग कि कहाँ कहाँ से टैग लाने हैं और कैसे कैसे। तो ऑलमोस्ट आप अगर यूट्यूब पर वीडियोस देखते हो तो मैं ये सजेशन नहीं दूंगा कि आप दूसरों के टैग को कॉपी करके अपने में डालो, because कहीं ना कहीं उस चैनल का भी उसके अंदर टाइप्स होता है और वो आपके चैनल पर आके आपका चैनल का इंप्रेशन ख़राब कर सकता है। तो यहाँ पर देखने वाली बात है कि उसमें करना क्या है, उसमें अब ये करना है कि टैग्स आप अपने खुद से बनाइए। जैसे कि मान लीजिए यही सलमान खान वाला टॉपिक है, तो आपने टैग डाल दिया एक सलमान खान, दूसरा टैग डाल दिया सलमान खान की शादी, तीसरा टैग सलमान खान की शादी कब हो रही है, तीस चौथा टैग डाल दिया आपने सलमान खान की शादी हो सकती है, पांचवा टैग डाल दिया सलमान खान की ब्रेकिंग न्यूज़, छठा डाल दिया सलमान खान की न्यूज़, सातवां डाल दिया सलमान खान की वीडियोज़, आठवां डाल दिया सलमान खान की ट्रेंडिंग न्यूज़, नौवां डाल दिया सलमान खान लेटेस्ट न्यूज़, दसवां टैग डाल दिया सलमान खान आज शादी करेंगे। मतलब कुछ इस तरह से तड़कता भड़कता तोड़ मोड़ के उसको बना दिया। आपकी कैटेगरी क्या थी, आपका टॉपिक था सलमान खान की शादी को लेकर। अब टैग आपके कितने सारे हो गए, सलमान खान की शादी ये होगी, सलमान खान की अब होगी, या फिर सलमान खान जब होगा, जबकि जब देखी जाएगी। तो जैसा भी है, अब आपने टैग्स ऑलमोस्ट फिल कर दिए हैं। अब यहाँ टैग की भी एक लिमिट होती है, वो टैग की लिमिट होती है आपकी 500 वर्ड्स। तो 500 वर्डों के आप टैग्स बना सकते हो और उसको डाल सकते हो। तो यहाँ पर भी आपने 500 के 500 पूरे जा रहे हैं तो अच्छी बात है, दो चार कम हो रहे हैं कोई दिक्कत नहीं, आप उसको डाल दो। लेकिन कोशिश करो कि टैग भी आपने 400 वर्ड्स से ऊपर उठा लो।
तो इसमें आपका सर्च का इंजन जो होता है, सर्च ऑप्टिमाइज इंजन जो होता है, वो अच्छा काम करता है आपके चैनल को लेके। अच्छा, इसके बाद आ जाते हैं हम लोग जो आपके टॉपिक्स हैं। अब देखो, जैसे आप वीडियोस बना रहे हो तो वीडियोस आप बनाओ और रोज़ बनाओ, ये तो मैंने बता दिया, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि वीडियोस भी नहीं मिलती हैं। तो देखो, वीडियोस अगर नहीं मिलती हैं तो आपने वीडियोस की कैटेगरी क्या रखनी है, ऐसी कैटेगरी पर आप वीडियो बनाओ कुछ दिन तक तो जो ट्रेंडिंग को टच करती हो। अभी जो मार्केट में चल रहा है उस ट्रेंड को ले लो और उस ट्रेंड पे टॉपिक बनाना स्टार्ट कर दो और उस ट्रेंड से रिलेटेड ही इन चीज़ों को अप्लाई कर देना, इन मेथडों को, जैसे कि टाइटल है, डिस्क्रिप्शन है, उसके बाद टैग्स हैं, ये चीज़ अप्लाई कर दिया तो इस चीज़ से भी बहुत बड़ा इंप्रेशन पड़ता है। Because of आपकी वीडियोस मान लो अभी नई नई है, आपका चैनल भी अभी नया नया है, लेकिन जिन लोगों ने उसको पट बनाया है या जो लोग इसके बाद में बनाने वाले हैं इस टॉपिक को, मान लो कोई टॉपिक आपके दिमाग में पहले आ गया और उसके बाद वो कहीं और बड़े चैनल पे आता है, तो उससे क्या होता है, बड़े चैनल पे जो लोग देखेंगे, आपको तो कोई नहीं देखेगा क्योंकि आपके सब्सक्राइबर नहीं है, आपके कुछ भी नहीं है, लेकिन उसको देखना पहुंचेगा। जब उसको देखेगा तो कहीं ना कहीं ये वीडियो सर्चिंग में या शो रैंकिंग में इसको भी दिखाई जाएगी क्योंकि ये उससे ही रिलेटेड है, तो रिकमेंड हो जाती है ऑलमोस्ट। जो लोग उनको देखना चाहता है वो यहाँ तक भी पहुँचता है। लेकिन इस वीडियो को टच करने के लिए, आपकी इस वीडियो को लोग देखें, इसके लिए आपका सबसे बड़ा काम और सबसे बड़ा योगदान होना चाहिए आपके थंबनेल पर। अब आप ये सोचते हो कि थंबनेल बनाने के लिए भी यार आधा घंटा मेहनत चाहिए, तो भाई देखो ज़्यादा टाइम नहीं लगता, पाँच दस मिनट लगती हैं थंबनेल बनाने के लिए। तो थंबनेल भी ऐसा बनाओ जो कि अट्रैक्टिव हो, मतलब अगर किसी ने वो टॉपिक बनाया था, आपने जा, आपके पास सब्सक्राइबर नहीं है, कुछ भी नहीं है, आपके पास कुछ भी नहीं है, उसके पास सब कुछ है, उसकी वीडियोस देखा किसी ने, लेकिन शो रैंक आपकी भी हो रही है, आपकी भी वीडियो कहीं ना कहीं सजेस्ट वहीं हो रही है, तो जो बंदा वो देख रहा है वो कहीं ना कहीं आपको भी देखेगा, लेकिन आपको देखेगा, आपको ओपन करके नहीं देखेगा आपकी वीडियो, वो ओपन करके तब देखेगा जब आपका अट्रैक्शन वाला थंबनेल होगा। अब जब थंबनेल अट्रैक्शन होगा तो ऑलमोस्ट वो क्लिक करके देखेगा, जब क्लिक करके देखेगा कोई चीज़ उसे अच्छी लगी तो यहाँ पर आपको सब्सक्राइब मिल जाएगा, या हो सकता है लाइक मिल जाएगा, या कमेंट भी मिलेगा। तो उससे क्या है, आपके चैनल का काम शुरू हो गया, मतलब आपका चैनल अब सर्चिंग पे आने लगेगा उन लोगों के लिए भी, और आपका चैनल ग्रोथ होने लगेगा। तो यहाँ तक की बात समझ में आई। अच्छा, थंबनेल भी हो गया, सब कुछ हो गया। अब सबसे बड़ी बात होती है शेयरिंग की। आप अपनी वीडियोस को शेयर करते हो लेकिन ज़्यादा शेयर नहीं करनी है। अब ज़्यादा शेयर क्यों नहीं करनी है, इसके पीछे वजह है भाई। देखो, आपकी वीडियोस जो है वो एक ऐसे टॉपिक पर है, या मतलब जो भी टॉपिक आपने बनाया है उस टॉपिक को आपने शेयर करना है, लेकिन इतने लोगों तक कर दो या दस बारह लोग कर दिया ठीक है चलो, लेकिन ज़्यादा करते हो तो यूट्यूब इस बात को भी देख लेता है कि बार बार एक ही कैटेगरीज पे ये शेयर हो रही है और एक ही बंदा इसको शेयर कर रहा है तो मतलब कुछ तो लोचा है। तो यहाँ पर भी उसको डिटेक्ट कर लेता है और उसके बाद भी हो सकता है कुछ ना कुछ आपके चैनल के साथ। तो यहाँ पर इन चीज़ों से सावधान रहें दोस्तों। वीडियोस जो भी बनाओ आप वो ट्रेंडिंग से लेके बनाओ कुछ हदों तक, वरना कुछ दिनों तक तो आप यही बनाओ मेरे हिसाब से। और बनाने के बाद आप उसको इस तरह से उतार दो और 110% आपका वीडियो भी चलेगा, आपके सब्सक्राइबर भी आएंगे, आपको लाइक्स भी मिलेंगे, इवन कमेंट्स भी अच्छे अच्छे आपको आने लगेंगे। तो आज की वीडियो कैसी लगी दोस्तों मुझे कमेंट करके बताना, कुछ नहीं समझ में आया तो वो भी कमेंट कर देना दोस्तों, मैं आपको पूरी पूरी कोशिश करूँगा आज के जवाब देने के लिए। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, बाय।